हेलो दिजर स्टोरेंट्स आजब लोग प्लस वन क्लास का सेकंड यूनिट का पहला जैप्टर मोशन इन स्ट्रेट लाइन डिसकस करने जा रहे है बहुती बेसिक सा जैप्टर है केवल थेटिकल पार्ट है आज के लिए केवल इंट्रोडक्शन की क्लास है तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं मोशन इन स्टेट लाइन मोशन इन स्ट्रेट लाइन पढ़ने से पहले हमें कुछे टाम्स को जाना है जैसे की रेस्ट पोजिशन कौन से होती है किसी अब्जेक्टी मोशन क्या होता है इसके टाइप्स कौन कौन से होते हैं ठीक है उसके बाद हमें जानना इसके रहें डिस्टेंस क्या है डिस्प्लेश्मेंट क्या है स्केलर्स वेक्टर्स क्या है तो पुझे किस प्रताज की स्टडी हम लोग किरेंगे मोशन इन स्टेट लाइन गया लाइन तो आप लोग सबसे पहले हैडिंग डाले में रेस्ट की रेस्ट क्या होता है देखें मोशन इन स्टेट लाइन मोशन का अगर हम विल्कुल सिंपल सा मीनिंग देखें तो मोशन क्या है मोमेंट किसी अब्जेक्ट का मोमेंट ही क्या लाता है बोसर क्या लागता है लेकिन अगर हम इसको थोड़ा सा और डिटेल से पढ़े हैं तो क्या होगा सबसे पाइले जैसे हम रेस्ट को डिफाइन करने है कि रेस्ट क्या है लेकिन इसको अगर हम साइंटिफिक लेंगवेज में लिखें तो आम लोग क्या लिखेंगे हैं कि सब कोई अब्जक्त क्या लागरी अपनी पोजीशन चेंज लागरे विट रिस्पेक्ट टू टाइम कि यह समदोर क्या लिखेंगता है जोसे यह एक्जामता लेती है सबसे पहले जलिए कोई कार थी यह क्या कर रही है मूव कर रही है इस टाइक्सरवेग तो यह जैसे कैसे टाइम जा रहा है वैसे वैसे इसकी पोजीशन चेंज हो रही है रोड़ पर यह अंगे बढ़ रही है लेकिन अगरभा भी एक्जामपल दो कि यहां पर कोई जैसे परसन बैठा हुआ है इस कार के जैसे एक प watermelon तो इसके respect में यह क्या रहे की?rest में और उससे अरद कोई object यहां है ठीक है? कोई object यहां गड़ा है उसके respect में यह क्या क्या है? motion में तो हमें एक reference point चाहिए किसी object को यह define करने के लिए कि वो rest में है या फिर motion में है तो जिसके reference में हम लग देखते हैं जिसके respect में हम लग देखते हैं उसको बोलते reference point reference point यानि किसी reference point के according हम लग बता सकते हैं कि कोई object motion में है या फिर वो rest में है तो हम लब definition लिखेंगे rest key rest key definition में हम लब क्या लिखेंगे कि when an object या रिख होगे when an object change its position when an object does not change does not change its position with respect to time with respect to time and its reference point and its reference point ठीके रिखेंगे लिखेंगे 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 अपनी position को change नहीं करेंगा किसके साथ time के साथ और इसके reference point के साथ तो वो क्या हो जाएगा आपका object किसके तर बोला जाएगा rest के अंदर अब हम लोग discuss करेंगी motion कि जो इसका बिल्कुल reverse है कौन? rest का बिल्कुल reverse कौन है? motion यही object यहाएगा moment object में नहीं है moment object में नहीं है तो उसको क्या बोलेगे? वो rest के अंदर है अगर moment है तो उसको क्या बोलेगे? motion के अंदर है तो आपको motion का बिल्के लिए इसकी motion क्या है? motion motion क्या हुआ? जब कोई object क्या करें अपने position को change करे with respect to time and its reference point तो वो क्या बच्चा है यह आपका motion so when an object when an object change its position change its position when an object change its position with respect to time with respect to time and its reference point and its reference point यह reference point पहुँ जहाँ important है आपको यह बहुँ अच्चे चुन देने की शुरूत है पी जैसे हम reference point एक बस के अंतर कसी है दो seats बढ़ी हुई है अज़िए यहां पर कोई person बैठा है कोई passenger बैठा है और दूसरे यहां पर कोई passenger बैठा है अगर यह बस motion में है फिर भी अगर यह दूसरे के respect में हम देखें यह दूसरे को reference point बाग गर देखें तो यह दोटों क्या है rest में है अगर यहां पर कोई person है तो बहार खड़ा है जो इनको देखें आए उनके reference में यह क्या है उसके respect में यह क्या है motion में है reference point के equality की अब लोग बता पाएगे कि कोई object motion में है या object rest के अदर है तो अब यह जो motion होता है यह बहुत से type का होता है यह आप लोगों ने सुना होगा जैसे कुछे की example में देता हो आपको circular motion यह सारे आप किसी class में आगे पढ़े लेगे तो मैं देखेंगा vibratory motion vibratory motion rectilinear motion rectilinear motion और यही जो है rectilinear motion यही आपका है motion in straight line motion in straight line यादि कि जो motion straight line के अदर हो उसको हम लोग क्या रोलते है rectilinear motion तो आप जो हम लोग discuss करने जा रहे है rectilinear motion हम लोग discuss करेंगे तो rest और motion दो जीज़े आपके पास clear moment और motion के बहुत से इसके बार भी बहुत से tights रहते है तो motion in straight line आज हम लोग discuss करेंगे तो अब सबसे पहले जब हम लोग motion करते है comment करता है कि हम लोग distance कवर करते है कुछे distance कवर करते है अब लोग motion के अंदर हो तो अब आरे पास दो terms होते है दिनको अब लोग science की language याई अगर मैं इसको inhibit बता हूँ तो ये क्या है distance जाने कि ये दूरी है अब इसी distance को इसी length को हम लोग science में दो terms करते है first एक आपके पास distance और दूसरा आपके पास displacement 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 सब distance और displacement पहुंद आप डिसकस करें ले तो वो क्या होगी देखो सबसे पहले आप लोग डिसकस करने जा रहे है distance तो heading डालीजिए distance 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 क्या है distance क्या है the actual path the actual path covered covered by a body covered by a body is known as distance is known as distance is known as distance the actual path actual lens जो कोई object cover करता है उसको हम लोग बोते है distance for example जैसे मैं इसको बहुत जी simple तरीके से आपको बता रहा हूँ कि जैसे मेरे पास यह एक right angle right angle right angle right angle angle एक हमारे पास है इसके अंदर देखो अगर यह point A है आपका यह point आपका B है यह point आपका C है कोई object है वो यहां से चलता है यहां से point B पर आता है और फिर पर चला लाता है point C के हुए यह यह वाड़ा length मैं length कर देता हूँ 3 meter है यह वाली length मैं length कर देता हूँ 4 meter है तो उसका दिस्टेंस हो रहा हो क्या होगा actual length 3 meter प्रसमे 4 meter यानि तो अगर मैं इसके distance point A करने की बात करूँ तो वो distance होगा 3 plus 4 meter यह देती आपका 7 meter distance क्या रहता है यह अब यह distance है यह scalar quantity है distance is a scalar quantity scalar और vector quantity आप लोगों है थोड़ा बहुत दानित के अंदर discuss किया होगा scalar quantity कौन शी होती है जिसके अंदर के और magnitude की बात हो अब यह 7 meter है इस direction में कैसे है हमें इस बात से कोई लेना लेना नहीं है हमें क्या करना है magnitude देखना है magnitude आपका देखना है 7 meter that's all इसके बाद हमें कुछ भी कहें कि जुरूरत नहीं है तो ऐसी quantities जिनी जन्तर केवल हम लोग बात कहें इसकी magnitude ऐसी quantities को हम scalar quantity कहते है तो इसी type से आपके distance जो है वो क्या है scalar quantity है plus में तो SI unit है distance में तो distance है क्या distance एक length है distance एक length है तो SI unit का निकल गया है meter SI unit of distance is meter तो में भी आपको जिस बिल्कुल प्लियर समझ आगे होगी कि distance क्या है अब इसके बाद जो हमारे पास next जिस का जो टोप्लिक बता है वो बता है displacement कौन आपता है displacement मैंने पहले बता है अब बहुत भी theoretical पार्ट आज हम लोग डिसकस करें है कोई भी ज्यादा इसके अगर सोचने सुचने वाई चीज है नहीं तो आप लोग केवज ये terms में आपको बता रहा है वो आप लोग रिखने होए displacement अब डिस्प्लेश्मेंट क्या है डिस्प्लेश्मेंट जब अब लोग डिस्प्लेश्मेंट लिखते है अब लोग लिखते है ति minimum distance the minimum distance the minimum distance between initial point and final point open object यानि कि एक object अगर को एक movement उसके अंदर आती है तो हम लोग क्या देखते है हम लोग देखते है minimum distance उसके initial position में और उसके final position में जैसे अगर आपको जालो हम एक distance के अंदर ये example दिया था right angle triangle था point थे A, B, C ये था 3 meter ये था 4 meter और जो object था यहां से इस direction के अंदर चला था यानि पहले वो A से B कितरब गया और D से फिर वो C कितरब गया था तो पुछ time हम उसका जो distance find out कर रहे थे वो अपकर का था 3 plus 4 यानि कितरब गया 7 meter 7 meter का distance ने जली आ रहा था अब हम लोग क्या कर रहे है object same इसी way से जलता है A, A से B और B से फिर C अब हम लोग क्या रहे है हम लोग fire out कर रहे है displacement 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 अगर हम लोग definition के उपर चने तो definition क्या है the minimum distance between initial point and final point of the object is known as displacement तो अगर इसके initial position क्या थी A, final position पर वो कहा हो जा C पर minimum distance इसका क्या है ठीक है minimum distance तो हम लोग इसका minimum distance निकाल लेगे minimum distance इसका क्या हुआ तो वो कैसे यह हमें पता ही है right angle and triangle है तो हम लोग क्या रगा देंगे x square is equal to p square plus b square means x square is equal to 3 square plus 4 square means 9 plus 16 25 is equal to x square 5 यानि जो आपका ऐसी निकर आएगा वो क्या आजाएगा root of 25 means 5 meter यानि जो अगर आपके displacement की बात करें तो वो क्या होगी 5 meter अगर कोई object एक ही पात के उपर चल रहा है सेम बात के उपर चल रहा है और उसके distance और displacement को compare कियाता है तो displacement या फिर मैं बात करूँ distance की तो distance equal हो सकता है displacement के लेकिन distance displacement से कम नहीं हो सकता तो आप लोग लिख सकते हो distance is always क्या लिख सकते हो आप या लिख सकते हो displacement के लिख सकते हो displacement के लिख सकते हो is always displacement is always equal to equal or less than or less than displacement is always equal or less than to the distance to the distance ठीक है distance या तो equal रहेगा या फिर क्या रहेगा कम रहेगा इसके अंगर क्या था इसके अंगर क्या था distance 7 meter का displacement क्या रहा 5 meter याने की distance या रहा displacement से कम रहा अगर यही हम इग्जाम्पल ने इसके एक स्टेट लाइन की लिए कि object क्या रहा है इक स्टेट लाइन की उपर रहा है इसके यह पॉइंट था एक और यहां से object इस पॉइंट था कोंचा भी पॉइंट था तो यह जो distance है लेट कर रहे हैं 5 meter है अगर इसमें distance की बात करें तो distance भी क्या होगा 5 meter होगी कितना चलाए 5 meter और displacement क्या बन जाएगा displacement आपको पता है minimum distance होता है initial point और final point की बीच में तो वह भी कितना है 5 meter तो ऐसे cases में straight line ही case में distance distance और displacement equal हो रहते हैं वहाँना displacement हम रहता है किससे? distance से अब इसकी हम displacement की कैसा unit की बात करें तो वह क्या होगा? meter कोई यह भी क्या है distance ही है, length ही है तो इसकी क्या रहती आपकी displacement की आसा unit क्या होगी? meter थेका है दिवर्ट की से करते है m से plus में अगर आप इसकी बात करें कि यह कौन से quantity है? displacement इसे vector quantity displacement इसे vector quantity होगी displacement आपकी जा होगी vector quantity होगी अब जो motions होते है अलग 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 तायल के motions के लिए हम लोग distance और displacement find out करने की कोशिश करेंगे और example अगर आपके पास question ऐसा आएगा कि एक 300 meter का कोई track है जिसके उपा कोई athlete दोर रहा है यह 400 meter का कोई track है या अगर आपको इसकी radius ने दी जाए कि इसकी radius है वो 100 meter है या फिर मैं सूँ 210 meter देखे एक ऐसा track है circular track जिसकी radius क्या है 210 meter उसकी radius है कोई athlete है वो इसके चक्कर अड़ा रहा है ठीक है इसके जारा वो दोम रहा है तो 2 and half 2 and half जब revolution उसके हो जाएगे जब उसके चक्कर नग जाएगे तो इसकी distance और displacement find out करो distance और displacement आपको find out करें तो ऐसे question आपके पूछे जाएगे ठीक है आपसे क्या पूछा जाएगे कि ये position है कि ए इसके उपर कोई object 3 and half आप चक्कर नगता है ऐसी ठीक है तो उसका distance and displacement find out करो आपको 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 सारी questions मिलेगे जो आपको करने है आपको आपको क्या करना होगा कि आपको दिये गए 2 and half evolution सबसे पहले आपको distance से बात करते कि distance कितला होगा तो एक जब ये circle इसका पूरा कर जाएगा एक evolution इसका complete हो जाएगा तब हम लोग find out करेगे कि कितना distance इसका complete होगा तो तो कैसे पता देगा ये circumference of the circle ठीक है ये क्या होगी circumference of the circle तो जिसने circumference है इस circle एक उतने उसको वो distance के करेगा तो आपको क्या दिक होगे distance is equal to what 2 pi r 2 pi r's का formula of circumference of the circle 2 pi r आपके दिखाई आपको क्या करणों के 2 pi r 22 by 7 और intu में r 2 1 0 किक है तो हम लोग जाने एक circumference के लिए आपका 0 और 24 intu में 3 means 3 1 3 2 0 meter distance वो cover करेगा जब उसका एक चक्क्र लगाएगा अब जब उसको चक्क्र दिने लादेगा 2 and half तो 2 and half के इसकी distance कितने बन जाएगी 1 3 2 0 intu में 5 by 2 2 and half 5 5 by 2 यहां पे 6 और फिर 6 और फिर 0 याने इसकी distance कितने बनेगी 0 0 और 3 3 3 0 0 meter इसकी distance बन जाएगी ऐसे आप इस portion को स्वान करोगे इसकी distance कितने 3 3 0 meter याने 3 300 meter अब इसकी जाएगर हम displacement की बात करें displacement तो वो आपका कितना होगा वो आपका होगा यहां से आप करें आपने आप करें आप आपके आप आप होगे होगे यह point आपका B point है तो जब displacement की पाद होगी एसे questions आपके पास इस chapter के अंदर पुछे जाएंगे क्या discuss करता है हमें देखना है विरोसिटी के बारे है ठीक है विरोसिटी स्प्लीड अगर आप अगर यह बहुत सारे इसके अंदर जो भी question आएंगे इनको भी आप discuss करेंगे अभी अपना इस motion जो होता है यह दिको तू टाइप्स का होता है motion जो फिरोसिटी आपका है तू टाइप का आपने पहले जी चीजे पढ़ी होगी one is uniform motion and second one is non uniform motion अब uniform और non uniform motion को मिशा होता है uniform motion वो motion है जिसके अंदर क्या करता है एक object same speed से चलता है आप ऐसे बोल सकते है uniform motion यानि कि कोई object equal distance कवर करे हम लोग करते हैं कोई object यहाँ से चलता है five o clock पर, five o clock पर वो यहाँ से चलता है यह hundred meter degree distance है हम इसके parts कर रहते हैं 10-10 meter के light कर रहते हैं इसकी यह 10 parts बढ़े हो बढ़ता है, जो पहला 10 minutes होगता है वो led कर रहते हैं वो one minute के अंदर चलता है 1 minute के अंदर वो पहला 10 minutes शैकल भी one minute, उसके बाद भी one minute उसके बाद भी one minute यह रहे 10 meter का interval वो eight minute में cover कर रहा है वो interval इतना भी छोटा हो सकता है जो टैया five meter भी होसकता है 2 मिंटर भी होसकता, 1 मिंटर भी होसकता, इस बाद से अमें कोल प्रण नहीं पड़ेगा, लेकिन वो क्या करें, हर एंटरवल को इक्वल टाइम के अंदर कवर कर ले, तो ऐसा मोशन आपकर क्या कहलाता है, यूनिफॉर्म मोशन, और नोन यूनिफॉर्म मोशन जो इसका फिल इक्वल रिवर्स हो, कैसे, कि नोन यूनिफॉर्म मोशन क्या होगा, जब वो इस इक्वल इंटरवल को इक्वल टाइम के अंदर कवर ना गए, इक्वल इंटरवल को अन इक्वल टाइम के अंदर कवर करें, तो ऐसे डिस्टित मोशन को आपकर क्या बोलेके, नोन भी लिखने का प्रियास करेंगे लिखे पोश्चन वेन अब्जेक्ट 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 ताइड, no matter, no matter, how small, how small, these intervals, intervals, maybe, तेकर, ये कोई भी matter में करतां कि ये intervals इतने छोटे हैं, लेकिन वो क्या करें, पोई अब्चक्त कवर करें equal distance in equal interval of time, उसको अमझोग क्या हो रहें, uniform motion, जो आम लोग non-uniform motion पे आएंगे, ये आपका क्या था, uniform motion था, uniform motion, और दो लोग आजएड, non-uniform motion गे उपकर, non-uniform motion, तो हमलोग क्या करेंगे, one and of that covers equal distance in unequal interval of time तो इसके देखे हमारा क्या हो जाएगा unequal interval of time no matter how small these intervals may be ये intervals के दिने भी चोटे हो इस बात का हमारी उपर कोई भी fact नहीं पड़ता अब हम लोग जब next class इसकी लेगे तो क्या होगा हम लोग इसके कुछे graphs डिसकस करेंगे तो ये एक लोग इंट्रोटेक्शन चक्र का अपका motion इन स्ट्रेट लाइन के अंदर है और जो भी uniform motion होता है वो स्ट्रेट लाइन के अंदर ही होता है क्योंकि जैसे direction change होगी वैसे ही वो uniform भी नहीं रहेगा जोकि इस motion के अंदर direction भी क्या करती है matter करती है तो आपको next video जल्दी मिलेगा उसके लिए आप लोग क्या कीजिए आपको अगर उसका notification चाहिए तो आप इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और आप सब्सक्राइब इसलिए भी कीजिए ताकि आप लोग free of post live classes physics की पड़की हो सकें ठीक है तो उसके जल्दी आपको वीडियो आपको मिलेगा तुमें के लिए thanks